Hello everyone, on previous lecture में हमने म equivries method पती थी कौन्सकी थी । garmentory method उसकी help शे हमने करे समल गिया थे and second method भी हमने देखे थी and कुछ example हमने शोल गिया थे, सभी example सोल गिया थे आज स्टार्ट करने वाले exercise 12.3 टेक्स ब् boyk मैं पेर नॉमबर 259 पेर Okay, first sum है, if the cost of 7 meter of cloth is 1470 rupees, find the cost of 5 meter of cloth. Okay, हमें first given है, यहाँ पर cloth given है, कितना cloth है? 7 meter, okay, 7 meter cloth की price given है, उसकी cost क्या है? 1470 rupees, तो हमें find क्या करने, find the cost of 5 meter of cloth, तो 5 meter cloth की price कितनी होगी? Okay, अब easy हो गया, cross multiplication, unitary method से अगर जाओंगे, तो first क्या करना पड़ेगा? 1 unit का find करना पड़ेगा, यानि कि 1 meter के cost कितनी है, वो find करेंगे, उसके बाद उसको 500 multiply करेंगे, तो वह थोड़ा number हो जाएगा, पर हम किसी method को apply करेंगे? Direct cross multiplication वाली, अब 1470 into क्या हैगा? इन दोनों का multiply होगा, into 5, and division में आएगा 7, ओके? अब क्या करेंगे? जो बड़ा number है, 1470, उसको हम 7 से cut कर देंगे, तो यहाँ पर आएगा 210, directly अगर 21 का table आते हैं, तो आप direct कर सकते हो, and table नहीं आते हैं, तो simple क्या कर सकते हो? आप division, 1470, डिवैड बाइ 7, 7, 2 जा कितने होगे? 14, 00, उपर से 7 निचे हैगा, यहाँ, तो 7, 1 जा 7, and 10 बागी तो 7, 0 जा किया हो जाएगा, 0, okay, तो 210 इस तरह साब को मिल जाएगा, 210 इंटू 5, and 21, 5 जा कितने होते हैं, 105, तो इतने रुपीज होगे, तो पीछे एक 0 रख देंगे, जिसको भी टेबल नहीं है, तो simple multiply भी कर सकते हैं, 210 इंटू 5 कर देना, तो आपको मिल जाएगा, 1050, तो फिर्स का आंचर इस तरह साब को मिल जाएगा, कि 5 मिटर क्लोथ अगर आपको लेना है, तो उसकी प्राइस होगे, 1050 रुपीज, सेकेंड साब है, एकता अर्ण्स 1500 इन, 1500 रुपीज इन 10 देज, इन 30 देज, एकता है, वो 10 दिन में कितने रुपे अर्ण कर रही है, 1500 रुपीज, तो 30 दिन में वो कितने रुपे अर्ण करेंगी, तो यहाँ पर लिखेंगे डेज, जो भी फाइंड करना है, वो इस तरफ लखेंगे, यहाँ पर लिख दो, और, मनी, ओके, फ़र्स, 10 देज में वो कितने रुपे अर्ण कर रहे है, 1500 यानि कि 1500 रुपे तो 30 देज में वो कितने रुपे अर्ण करेंगे, क्रोस मल्लिप्ली कैसा, 1500 इन दोनों का होगा मल्लिप्लाई, इन टेन चला जाएगा डिविजन में, जिरो जिरो हो जाएगा, कट, 15 थिरी जा, 45 और, जिरो जिरो लगद पीछे, 4500 रुपे इतने रुपे वो और्ण करेंगी, 30 दिन में, ओके, सेकेंड समामर यहां पर, कॉंप्लेट, वैसा ही थर्ड है, इफ, इट, हैस रेंड, 276 मिलिमेटर, इन दे लास्ट त्री देज, हाव मेनी सेंटिमेटर, ओफ, रेंड, विल फॉल वीक, वान वीक में किनने डेज होते हैं, 7 डेज, आपको ब्रेकेट में पी गिवन है, कि 7 डेज, एज्यूम धैट, दे रेंड कंटिनियूसली टू, दे फॉल एट दे सेम रेट, हम ऐसे एज्यूम कर लेना है, कि जो रें है, वो कंटिनियूसली, कि जैसी 3 डेज में होई है, वेसे ही कंटिनियूसली कितने दिन तक होगी, 7 डेज, पुरा वीक, वेसे ही बारी सोने वाली, ऐसा हमें सिफ एज्यूम करना है, तो साथ दिन में, जो पुरा वीक है, उसमें कितना रें हुआ होगा, वो हमें फाइंड करना है, एंड किसमें फाइंड करना है, वो भी का है, कि how many centimeter, यहाँ पर हमें जो given है, वो किसमें मिलिमीटर में है, एंड करना है, centimeter में, तो first हमें convert करना पड़ेगा, first यहाँ पर जो भी given है वा लिक दो, यह days है, एंड यहाँ पर लिक देंगा, rain, three days में, 276 mm, one centimeter is equal to, कितने millimeter होते हैं, 10 millimeter, जो मैंने आपको बताया था, class में भी, and offline में भी बढ़े थे, online में भी बढ़े थे, one centimeter is equal to 10 millimeter, जो scale में होते है, small lines, वो मैंने आपको बताया था, उस तरह से, तो यहाँ पर millimeter में convert करना है, into centimeter, periverse होगा, one millimeter is equal to one by 10 centimeter, जो scale में था, कि zero, one, two, three, four, five, one, two, three, four, five, तो सिफ़ हमें इतना पार्ट ही चाहिए, इसका हमें find करना है, कि one millimeter is equal to one by 10, तो इसको अगर convert करेंगे, तो क्या हो जाएगा वो, 27.6 centimeter, कर समझना आ जाएगा न, 27.6 centimeter, इस तरह से होगा, तो proper अगर देखना है, यहाँ पर स्पेस नहीं, उपर ही लिख देते हैं, three है, तो first, millimeter से centimeter में convert करते हैं, 276 millimeter हमें गिवन था, अब आपको पता है, one centimeter is equal to 110 millimeter, and one millimeter is equal to one by 10 centimeter, अब हमें यह वाला करना है, ओके, तो 270 millimeter is equal to क्या होगा, 270 by 10 centimeter इस तरह से होगा, one का one by 10 centimeter हो रहा था, तो 276 का भी क्या होगा, divide by 10, तो अब हो जाएगा 27.6 centimeter, यह आपको मिल गया, ओके, अब डाइरेक कंपेर कर देते हैं, यहाँ पर लिखते हो days, वैसे ही week वाला भी कर देते हैं, ओके, one week, वो already given है, फिर भी लिख दो, कि one week is equal to seven days, सभी को पता है, one week is equal to seven days, अब, यहाँ पर लिखेंगे days, यहाँ पर लिखेंगे rend, three days है, उसमें कितना हुआ है, rainfall 27.6 cm, तो seven days में कितना होगा, 27.6 into seven divided by three, तो क्रोस मल्लिप्लाइ होगा इस तरह से, इन दोनों का मल्लिप्लिकेशन, एंड यह नीचे, 27.6, 27.6 था, अब पॉइंट निकाल देंगे, तो नीचे के आएगा 10, यह नीचे के आएगा 10, 644 divided by 10, एंड पॉइंट में कनवर कराएंगे, तो 64.4 cm, इतना रेंड फॉल होगा, वन वीक में, तो सेंटिमेटर, हम, अब उसके बार, नेक्स्ट है, फॉर्थ वाला संब, कोस्ट ओफ फाइव केजी ओफ वीट, इस 91.50 रूपीज, हमें वीट है, उसका कोस्ट गयोँ है, 5 केजी वीट का कोस्ट है, 91.50 रूपीज, एंड फॉर्स पार्ट में, फाइंड करना है, कि, वाल वीट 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 की प्रैस, कितनी होगी, हमें फाइंड करना है, फाइंड करना है, फाइंड करना है, तो यहां पर हमें जो गीवान है, वाल लिख दो फाइंड, वेट एंड यहां पर कोस्ट, फाइव केजी, वेट है, वीट का, उसकी कोस्ट है, 91.50 रूपीज, तो, एट केजी की, कितनी प्रैस होगी, कि कोस्ट कितनी, प्रोस्ट मर्लिफिली के संग, 91.50, इंटू 8, डिवेड बाइ, 5, अब, पॉइंट हटा देंगे, तो क्या आएगा, डिनॉमिनेटर में, 100, ओके, क्योंकि, पॉइंट के बाद कितने डिजिट है, 2 डिजिट है, तो आएगा 100, यहाँ पर 5, 00, कट, अब 5 से इसको कट करेंगे, तो 5 अन जा 5, 5 अन जा 40, और 5 तरी जा 15, इस तरह से डिवेड कर देंगे, 5 अन जा 5, अब उपर जो बच रहा है, 183 इंट एट, दिवेड बाई 10, उन दोनों का कर दा हम, मुल्टिप्लाई, 183 इंट एट, 8 तरी जा 24, 8 एट जा 64, प्लस 2, 66, 8 वन जा 8, 8 प्लस 6, 14, 14, 64, दिवेड बे 10, एट पोइंट में कनवाट करेंगे, 146.4 रूपीज, इतने रूपी, पोस्ट होगी, अगर आपको 8 केजी वीट लेना है तो, फिर सेकेंड पार्ट है, बी पार्ट, उसमें आपको कहा है, कि, वोट क्वांटिटी ओफ वीट, विल बी परचेज इन 183 रूपीज, कितनी क्वांटिटी आपको वीट के मिलेगी, अगर आप 183 रूपीज में वो खरीद रहे हैं, वोट के जो जो फाइंड करना है, उसको हम राइट सेड पर लिखेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे कोस्ट, यहाँ पर लिख दो, क्वांटिटी ओफ वीट, ओके कोस्ट कितनी हमें, स्टार्टिंग में किवांट दा, कोस्ट को फाइव केजी ओफ वीट इस 91 प्लोस 0.50, तो जब 91.50 इतने रुपीज है, तो उसमें आपको कितनी मिलती थी कॉंटिटी, फाइव केजी, अब आपके पास रुपीज कितने हैं, 183 रुपीज है, तो आपको कितने, कितना वीट मिलेगा, वो उमें फाइंड करना है, फ्रोस मॉलिप्लिकेशन, फाइव इंटू 183 डिवेड बाइ 91.50, पॉइंट अटा देंगे, तो क्या हो जाएगा यहां पर, 183, 50, उपर आएगा 100, यह निचे है, पॉइंट निकालेंगे, तो उपर 100 होगा, पॉइंट के बाद 2 लिजट इस लिए, 00 कॉट, अब जैसे यहां पर हमने किया था, वैसे ही कर सकते, 5 है, 5 से हमने इसको डिवाइड किया था, तो क्या मिला था, 183, तो 183 से यह काट हो रहा है, एंड, 183, 183, यहां पर काट हो गया, उपर क्या बचा, only 10, तो 10 केजी, वीट आंसर आएगा, 10 केजी आप खरी सकते हो, अगर आपके पास, 183, रुपीज है, तो, अब नेक्स टेप 5, यहां पर काट है के टेंपराचर है हो, 15 डिग्री सेल्सियस, काम हुआ है, ड्रोप डाउन हुआ है, ड्रोप हुआ है, 30 दिन में, तो 10 दिन में, कितना टेंपराचर ड्रोप डाउन होगा, उस तरह से, तो यहां पर लिग दो, ओके हमें फाइंड करना है कि, कितना डेग्री सेल्सियस, टेंपराचर ड्रोप होगा, वो हमें फाइंड करना है, तो राइट सेल्सियस हो आएगा, यहां पर लिग दो डेज, यहां पर लिग दो, टेंपराचर ड्रोप, इन डेज, टेंपराचर, टेंपराचर ड्रोप, पर अपर कि, फिफ्टें डेग्री सेल्सियस, इन दाल्स तर्टी डेज, थर् Nerdy डेज में, टेंपराचर ड्रोप होगा है, ड्रोप होगा है, ऐन फिफ्टी डेज, तो, फिफ्टी डिटी, सेल्सियस, ओकै वाट में इस तरह से भी लीख सकते हैं, तो 10 days में कितना decrease होगा, वो आमें find करना है, how many degrees will the temperature drop in next 10 days, यहाँ पर 30 days काम है, ग्यों था, next 10 days काम find करना है, cross multiply, and यहाँ पर आपको बीच में कहा है, if the rate of temperature drop remaining the same, बाकी जो भी है, वहाँ पर जो temperature drop down हो रहा है, वो क्या है, same, ऐसा हमें कहा है, तो हम इस तरह से कर सकते हैं, 15 into 10 divided by 30, 00, cut and 35's are 15, तो कितना drop होगा, 5 degrees Celsius, इतना temperature drop होगा, next 10 days में, अब उसके बाद 6 वला साम है, रिना पेज 7,500 रूपेज as rate of 3 months, how much does she has to pay for a while year, if the rate per month remaining same, रिना है, वो rate पे रह रही है, and उसने 3 months में कितना rate दिया है, 7,500 रूपेज, अब बाकी सबी जो month है, उसमें rate है, वो same है, पर month का, तो उसने कितना rate दिया होगा, पुरे साल का, वो हमें find करना है, इस तरह से वहाँ पर आपको कहा है, तो समने, तो one year is equal to कितने month होगे, 12 month, and यहाँ पर हमें given है 3 month का, find क्या करना है, कि total rate कितना हुआ होगा, तो यहाँ पर, लिख दो time, and यहाँ पर, rent, 3 month है, उसमें, कितना rate दे रही थी वो, rent, 7,500 rupees, अब total month कितने है, 12 month, तो उसमें वो कितने है, rupees का rent देंगी, पुरे साल का, ओक हमें उसी का find करना है, how much does she has to pay for a wall year, तो पुरे साल का, हमें find करना है, यानि कि 12 month यहाँ पर आएगा, यहाँ पर यह month में था, and यह year मा था, यानि कि हमने उसको क्या क्या मांथ में convert कर दिया, तो अलग-अलग unit में हो, तो first हमें क्या करना है, उसको एक unit में convert कर दो, अब cross multiply, 7500 इंटो के आएगा 12, divide by 3, 3 के table में 12 आता है, तो कि yes, 3, 4 जा, 12, कट हो गया, 75 इंटो, 7500 इंटो 4, दोनों के कर दो, multiply, 75,000, sorry, 75,000 इंटो 4, 4, 0, 0, 4, 0, 0, 4, 5, 20, 0, 1, 2, carry forward, 28 जा, 27 जा, 28, and 28 plus 2, 30, तो 30,000 रूपिस, इतना रेंट होगा, पुरे साल का, पुरे साल वो रेंट देंगी, तो वो 30,000 हो रहा है, फिर 7 वाला साम, वहाँ पर आपको कहा है, कि cost of 4,000 बनाना इस 180 रूपिस, how many बनाना can be purchased for 90 रूपिस, अब यहाँ पर आपको कहा है, कि 4,000, 1,000 is equal to कितने बनाना होते हैं, 12, and 4,000 का हमें गिवान है, तो यहाँ पर दो तरह से कर सकते हैं, या तो इसको dozen को हम convert कर देंगे, into, no, count करते हैं उस तरह से, 1 dozen is equal to 12, इस तरह से होता है, तो उस तरह से भी कर सकते हो, and direct भी हो जाएगा, तो directly करते हैं, यहाँ पर लिख दो, जो भी हमें गिवान है, वो यहाँ पर लिखेंगे, तो यहाँ पर cost गिवान है, find क्या करना है, number of bananas, okay, 180 रुपीज में, कितना मिल रहा है, 4 dozen, तो 90 रुपीज में कितने बनाना मिलेगे, cross-mult-lip day, 4 into 90, divide by 180, 0-0 cut, 9 to the 80, 18 and 2 to the 4, कितना मिलेगे, 2 dozen, 2 dozen banana मिलेगे, and number of banana आपको find करना है, तो इस तरह सब भी करता है, 1 dozen is equal to 12, and 2 dozen bananas is equal to 12 into 12, 2 into 12, या रिके 24 bananas हो गया, okay, number of banana find करना है, तो इस तरह सब करता है, otherwise 2 doesn't be, लिख सकता हो, okay, दोनों answer right है, यह वाला भी right है, and यह वाला भी, अब उसके बाद next, 8 वाला, the weight of 72 books is 9 kg, what is the weight of 40 such books, 9 kg book है, उसका weight हमें क्यों है, sorry, 72 books है, उसका weight हमें क्यों है 9 kg, तो अगर 40 books है, तो उसका weight कितना होगा, वो हमें find करना है, काफी easy sum है सब, and यह वाला आगे भी आएगा, आगे की standard में भी आएने वाला है, यहाँ पर लिख दो books, and यहाँ पर लिख दो, weight, first हमें किया कि वोने 72 books है, तो उसका weight हो रहा है 9 kg, तो अब find किसा करना है, 40 books का, 40 books, उसमें कितना weight होगा उसका, 9 into 40 divided by 72, 9 का टेबल अगर आपको आता है, तो आप direct कर सकतो, 9, 8 जा कितना होगे, 72, and 8 के टेबल में 40 आता है, 8, 5 जा, 40, तो 5 kg आपको मिलेगा इसमें, तो 9 के टेबल में 72 आता है, 9, 8 जा किया हो गया, 72, तो 9 यहाँ पर cut हो जाएगा, 9, 9 cut, 8 बच रहा था, तो 8 के टेबल में कोण आ रहा था, 40, तो 8, 5 जा 40, 8, 8 जुनों जगा से cut हो जाएगा, यानि कि 5 आंसर बच रहा है, 5 kg उसका weight होगा, तो 9 आईएगा, अब उसके बार नेक्स थे, 9 आईबलासम, एट्रक रिच्वाइगा, 108 लित्र अफ ज़र ऑफ ज़र इसल और कर में एसल ज़र ज़र ऑफ ज़र कहरेदेगा, 594 किमी, नच बच लिवर बच्वाइगा, इसमें थोड़े केल्कुलेशन बड़ी होगी पर आप कर सकते हैं अगर टेबल आपको आते हैं अच्छे से तो 1225 के सभी टेबल अच्छे से कर लेना अगर गलती हो रही है तो गुलान कर लेना खर पर बेठे बेठे नाइन वाला साम में यहां पर आपको कहा है कि एक ट्रॉक है वो 108 लेटर डिसल है उसमें वो कितना डिस्टन्स कवर कर रहा है 594 किलोमीटर अगर उसी ट्रॉक को 1650 किमी डिस्टन्स कवर करना है तो कितना डिसल उसको चाहिए वो हमें find करना है कितने डिसल चाहिए तो यहां पर हमें diesel find करना है तो diesel right side पर आएगा यहां पर आएगा distance यहां पर जो find करना है वो किया find करना है डिसल डिस्टन्स आपको स्टार्टिंग में गिवान है 594 किलोमीटर एंड यहां पर अगर आप देखोंगे तो नंबर सभी कैसे है बड़े बड़े नंबर आ गया है ओके 108 into 1650 divided by 594 इन दनों को cut करना है तो 13 130 into 11 यह करेंगे तो आपको मिलेगा 150 into 11 करेंगे तो यह मिलेगा यहां पर 54 into 11 इन दोनों का अब 9 का टेबल आता है तो 9 के टेबल में 12 9 जा 12 के टेबल में क्या आता है न 12 9 जा 108 and 9 6 जा 54 99 विल भी cut and 6 से भी cut होगा ओके यहां पर directly cut हो रहा है तो टाय रखी कर दो कि यह उसका क्या है डबल 54 का डबल कितना होता है 108 108 150 divided by 54 54 का डबल होगा 108 and 2 into 150 and 15 2 जा 30 and 0 रख दो 300 लेटर इतना petrol चाहिए अगर आपको distance cover करना है 1650 किलो मेटर यहां पर calculation बड़ा होगा यहां पर जो बड़ा नमबर था and यहां पर भी बड़ा नमबर था तो first उसको हमें cut करना है दोनों किसके table में किसके multiplication है multiply में आएगा तो वह है 11 okay दोनों ही 11 से cut हो रहा है 11 11 से उसको अटा देंगे फिर यह 54 है वो क्या था इसका half था 54 का double क्या होगा 108 तो इन दोनों कमने cut कर दिया and last simple 152 जा कर दो 150 का double यानि कि 300 वो हुगा उसका answer फिर यहां पर है 10 वाला संग राजू परचेसे 10 पैंस पर 150 रूपीश और मनेश बाइ 7 पैंस पर 84 रूपीश चैप्टर अब यहां पर दो परसन में गिवन राजू एंड मनेश राजू ने परचेस किये 10 पैंस कितने रूपीश में 150 रूपीश में एंड मनी से उसने 7 पैंस परचेस कितने रूपीश में 84 रूपीश में तो मैं find क्या करना है कि तो किसको पैंच पर मिलेगा वो हमें point करना है first राजू का करते हैं इसमें क्या करेंगे कि हम unitary method में जो करते थे वेसे ही यहां पर लिखेंगे pen one unit का हम post find करना है एंड यहां पर उसका post 10 pen के post कितने है 150 रूपीश तो one pen की post कितने होगी 150 पोरोस मल्लिप्ले करेंगे तो 150 into 1 divided by 10 00 cut याने कि 15 रूपीश होगा पेंड मनिस्का करेंगे तो उसमें यहां पर pen एंड पोस्ट उसने कितने पेंड ली है सेवन एंड उसने उसके पेशा दिये 84 तो one pen के कितना होगा प्रोस मल्लिप लाएं 84 into one divided by seven अब seven से इसको cut करेंगे तो 12 seven जा कितने होगे 84 यानि कि 12 रूपीश होगे तो मैं यहीं प्रेंड करना था कि किसको कम किसने कम रूपीश में पेंड ली है तो मनिस्ट ओके लास्ट सम में हमें क्या कहा है कि दो परसन है सेम इसके जैसा ही है अब फाइंड क्या करना है कि दो परसन ने अनिस मेड 42 रूण in six hour और अनुप मेड 63 रूण in seven hour वो मेड मोर रूण पर अवर तो किसने ज्यादा रूण बना है पर अवर यानि कि एक अवर में सबसे ज्यादा रूण आता है उस तरह से एवरेज निकालेंगे तो किसने ज्यादा रूण बना है पर अवर अगर इस तरह से कंपेरिंग करना है तो वहाँ पर हम किसका यूज़ करेंगे यूनिटरी मेठोड यानि कि one यूनिट में चला जाना है विलेवन वड़ा समय फर्स्ट हम करेंगे अनिस का यहां पर लिखेंगे आवर उक्यों पर अवर हमने फाइंड करना है एंड यहां पर लिखेंगे रून्स अब फर्स्ट उसने शीक्स आवर में कितने रून लिये 42 रून्स तो वान अवर में कितने रून्स होगे पर अवर हम यहां फाइंड करना है तो वान अवर का होगा 42 इंटू 1 डिवेट बै 6 42 किस का बाएगा 6 7 जा 42 तो पर अवर उसने रून्स कितने लिए है 6 यानि कि अगर स्वरी 7 वान अवर में वा 7 7 रून लेगा तो 6 अवर में कितने रून होगे उसके टोटल 42 रून्स अब हम दूसरे का फाइंड करते हैं अनूप उसने लिए है 7 अवर में 63 रून्स तो 1 अवर में कितने रून उसने लिए होगे पर अवर में फाइंड करना है तो 63 इन्टो 1 डिवेड बै 7 7 नैन जा कितने होते है 63 तो 9 रून्स तो पर अवर कितने रून लिए है इसने 9 रून्स तो हमें वही फाइंड करना है था कि पर अवर किसने ज्यादा रून बनाये है तो किसने बनाये है अनूप ने ज्यादा रून बनाये 7 hour में उसने 63 run लिए per hour उसको मिल रहा है 9 run याने कि 1 hour में वो कितने run बनाएगा 9 जबकि अनिसे वो 1 hour में 7 run बनाएगा तो last में यहां प्रांचर लिख दो कि Anu made more runs per hour यहां पर हमारा चेप्टर भी हो रहा है complete अब किसे को doubt होता कुछ लो